अक्सर हमने देखा है कि जब घर में किसी को नशे की लत होती है तो परिवार वाले उस आदत से काफी परेशान होते हैं और इस लत को छुड़वाने के लिए रिहैब सेंटर भेजना पड़ता है। लेकिन रिसेंटली एक पत्नी ने जिस तरह से अपने नशेबाज पति को ठिकाने लगाया है और उसके नशे की आदत छुड़वाई है, उसकी चर्चा सभी तरफ है। उत्तर प्रदेश में रहने वाले इस पति पत्नी की कहानी अब चर्चा का विषय इसलिए है क्योंकि पति जो था उसे नशे की बहुत लत थी और वो नशे में पत्नी को न सिर्फ गालियां देता बल्कि उसके साथ मारपीट भी करता। पत्नी ने कई बार विरोध किया, पति को समझाने की भी कोशिश की, कहा कि नशा छोड़ दो, लेकिन पति तो माने न मनाए। जिसके बाद पत्नी ने ऐसा किया कि पति उससे परेशान हो गया और उसकी शिकायत लेकर काउंसलर के पास पहुंचा और कहा कि मेरी जो बीवी है वो मेरे साथ गाली गलौज करती है और वो दिन भर नशा करती है, उसे शराब पीने की लत लग गई है। और तो और पति ने पत्नी की एक वीडियो भी बनाई, वो वीडियो सबूत के तौर पर मैरिज काउंसलर को दिखाई। मैरिज काउंसलर ने इस वीडियो को देखा और वीडियो में वाकई में पत्नी शराब के नशे में धुत थी और पति को गालियां दे रही थी, उसके पीछे पीछे दौड़ रही थी, हाथ आ जाता तो शायद वो उसे मार भी देती। इसके बाद मैरिज काउंसलर ने पत्नी से भी पूछा कि क्या वाकई में तुम्हें शराब की लत है और तुम अपने पति के साथ इस तरह का बिहेव कर रही हो? तो इस पर पत्नी ने जो बताया उससे काउंसलर ही नहीं बल्कि पूरा जो कोर्ट का स्टाफ है वो हैरान है और सभी जगह चर्चा है। पत्नी ने कहा कि मैडम, मैं ड्रिंक नहीं करती हूँ, मैं अपने पति के ड्रिंकिंग की हैबिट से इतनी ज्यादा परेशान थी कि मैंने उसके सामने एक्टिंग करनी शुरू कर दी। वो जब भी आता मैं उसके सामने ऐसे एक्ट करती जैसे मैंने खूब नशा किया हो और एक्टिंग करके ही मैं उसे गालियां देती और इस तरह बिहेव करती कि उसे लगे कि मैंने वाकई में पी है। मैरिज काउंसलर ने पूरी तरह से जांच की, पत्नी कहीं झूठ तो नहीं बोल रही। इसके लिए काउंसलर ने महिला से बहुत सारे सवाल पूछे, कुछ टेस्ट भी किए, लेकिन कुछ नहीं निकला। अंत में काउंसलर ने भी माना कि पत्नी सच कह रही है। उसने पति की इस हरकत को छुड़वाने के लिए एक नशेड़ी की एक्टिंग करनी शुरू कर दी और वो एक्टिंग इतनी जबरदस्त की कि पति उसे सच समझ गया, काउंसलर के पास गया, उसने अपनी गलती भी मानी कि हाँ मैं अपनी पत्नी पर हाथ उठाता हूँ नशे की हालत में, मुझे नशे की लत है। अब काउंसलर के साथ एक डॉक्यूमेंट बना है, एक अग्रीमेंट बना है जिसमें पति ने ये वादा किया है कि वो पत्नी पर कभी हाथ नहीं उठाएगा और जहां तक ड्रिंक की बात है तो वो हफ्ते में बस एक बार ड्रिंक करेगा। तो कह सकते हैं कि एक्टिंग करके इस महिला ने अपनी जिंदगी बचा ली और अपनी शादीशुदा जिंदगी को सही ट्रैक पर ले आई।